दोस्तों नमस्कार and welcome back to my channel. आप लोग थंबनेल देख के समझ गए होंगे कि यूट्यूब के एक ग्रेट अपडेट आया हुआ है 2024 के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट ये भी है और ये सभी यूट्यूब क्रिएटर के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। Copyright Claim से ही आप निजात पा सकते हैं। सभी यूट्यूबर background music, कुछ सॉन्ग, कुछ ना कुछ हम लोग देते भी हैं, कॉपीराइट फ्री भी निकाल के देते हैं या परचेज करके भी देते हैं, या कभी-कभी ब्लॉग बनाते टाइम आपको बैकग्राउंड कोई म्यूजिक या कोई सॉन्ग बज गया तो वहाँ भी क्लेम आ जाता था। अब Copyright Claim से कैसे बच सकते हैं उसके बारे में आपको आज बारीकी से बताऊंगा और आसानी से इस क्लेम को आप हटा सकते हैं कैसे, वो भी मैं दिखाऊंगा। आप आगे तक देखते रहिए, छोटा सा एपिसोड है तो आपको सब क्लियर हो जाएगा। जैसे ही आप गूगल क्रोम वर्जन में अपना यूट्यूब चैनल को खोलेंगे वैसा ही आपको जो कॉपीराइट वाला जो वीडियो है, जो Copyright Claim आया हुआ है, वो आपको शो होगा। जैसे आप देख पा रहे होंगे, ये जो मोनिटाइज का कॉलम में आपको इनएलिजिबल दिखेगा और कॉपीराइट जैसे आपको यहाँ दिख रहा है। जैसे मैं आपको एरो देके दिखा रहा हूँ, तो उस कॉपीराइट को जैसे टच करेंगे तो सी डिटेल्स करके एक ऑप्शन आ रहा है, देखिए। तो ये सी डिटेल्स में टच करते ही आपको ये शो करेगा कि कौन सा कौन सा पार्ट, कितना कितना एरिया आपका कॉपीराइट है। देखिए यहाँ आपको सेकेंड मिनट सब बताएंगे कि इतना मिनट से इतना मिनट, इतना सेकेंड से लेके इतना मिनट इतना सेकेंड तक आपका कोई सॉन्ग के वजह से, बैकग्राउंड सॉन्ग, मोस्टली क्या होता है, बैकग्राउंड सॉन्ग या म्यूजिक का वजह से कॉपीराइट होता है। तो इसमें जो एक्शन वाला बटन है, सिलेक्ट एक्शन करके लिखा हुआ है, जो सिलेक्ट एक्शन है इसमें जैसे आप टच करेंगे तो आपको ये ऑप्शन खुल के आएगा कि आपको सिलेक्ट एक्शन में जाके क्या करना है। अभी तक जो ऑप्शन आप लोगों को मिलता था, ये चार ऑप्शन मिलता था। देखिए सबसे पहले ट्रिम आउट सेगमेंट, उस सेगमेंट को आप काट के निकाल दीजिए। दूसरा रिप्लेस सॉन्ग, सॉन्ग को चेंज कर दीजिए। और तीसरा है म्यूट सॉन्ग, सॉन्ग को बंद कर दीजिए। तो म्यूट सॉन्ग के जगह पे अगर म्यूट करते थे तो उस जगह पे जितने सारे जो स्पीच भी था, ये और भी कुछ था, वो भी बंद हो जाता था, कंप्लीट म्यूट हो जाएगा और साउंडलेस आपको वो वीडियो पार्ट चलेगा। तो ये भी ख़राब लगता है। और एक डिस्प्यूट, अगर आपका कॉपीराइट फ्री सॉन्ग है या आप उसमें परचेज कर रखा है तो वहाँ आपको मेंशन करना होता है कि ये मेरा गलती से आप कॉपीराइट दे दिया, मेरा कॉपीराइट फ्री है, तो आप वहाँ लिख सकते हैं। तो वो जांच करके यूट्यूब के तरफ से वो फिर आपको कॉपीराइट को हटा देंगे। पर अभी ये म्यूट सॉन्ग के जगह पे इरेज वॉइस करके एक नया ऑप्शन अभी आ रहा है। ये सबसे बड़ा 2024 में ग्रेट अपडेट बोल सकते हैं यूट्यूब का तरफ से, और सभी क्रिएटर के लिए बहुत ही अच्छा होगा, ताकि आप लोग ना वीडियो को दोबारा बना के फिर उसको अपलोड करना होगा, पहले वीडियो को डिलीट करना होगा, या तो ये जो चारों ऑप्शन पहले था इस चारों ऑप्शन में भी आप सेटिस्फाइड नहीं थे। तो अभी जो ऑप्शन है आप देखिए Erase Song करके जो आ रहा है, इस Erase Song को जैसे आप टच करेंगे तो इसमें आपको दो ऑप्शन खुल के मिलेगा। अभी आप देख पा रहे होंगे कि देखिए जो म्यूट सॉन्ग के जगह पे Erase Song करके अभी जो ऑप्शन आया है ये न्यू ऑप्शन है। ये आप सबको चैनल में नहीं दिखेगा, अभी बीटा वर्जन में चल रहा है, पर बहुत जल्द इसी महीने के अंदर ये आपको देखने को मिल जाएगा, सबका चैनल में ये शो होगा। तो इसमें Erase Song को जैसा ही आप टच करेंगे तो आगे जो ऑप्शन खुलेगा वो इस प्रकार है। अभी Erase Song और नीचे जो है म्यूट सॉन्ग, तो म्यूट करोगे तो उस एरिया को पूरा जितना साउंड है, आपका स्पीच है, चाहे डिस्कशन है, सब म्यूट हो जाएगा। तो वीडियो यूजलेस हो जाता, उस पार्ट अच्छा नहीं लगता, या ट्रिम कर दोगे तो भी कट हो जाता था। अभी Erase Song में इतना ज़बरदस्त अपडेट है, देखिए आपका वॉइस ओवर जो स्पीच आप दे रहे हैं या डिस्कशन चल रहा है वो एज it is रहेगा, सिर्फ सॉन्ग सॉन्ग आपका म्यूट हो जाएगा। ये बहुत ही बेहतरीन है और हमें भी समझ में नहीं आ रहा कि यूट्यूब कैसे इस सॉफ्टवेयर ऐड करके जो भी है इसको कर पा रहे हैं। ये सभी यूट्यूब क्रिएटर के लिए ये 2024 का एक ग्रेट अपडेट आप लोग बोल सकते हैं। तो आप लोग ज़रूर कमेंट्स करके बताएं ये अपडेट जब आप लोगों को सबका चैनल में मिल जाएगा तो ये Copyright Claim का जो झंझट है ये इससे आप मुक्ति पा सकते हैं। तो अच्छा अपडेट है, फिर मिलेंगे आगे कोई और अपडेट के साथ। धन्यवाद।